दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको Singapore के ऐसे hotels के बारे में बताऊँगा जिनका location excellent है, जो reasonable है और valley for money है hotels का लाम लेने के पहले में बताना चाहूँगा क्यों ये hotels value for money hotels है पहला बात ये सब centrally located hotels है जैसे Clarkway area, जो Riverside area Singapore का, जो बहुत ही सुन्दर अलाका है फिर Benkulin street, again very central, Little India, very near to Benkulin street, तो इन area का खास बात ये है कि इनसे जितनी भी attractions है सब 5-6 km की दारे पे है, तो इससे आपका काफी time और transportation cost दोनों काफी save होगा दूसरा reason, इनमें काफी hotels Little India area में हैं, जहां काफी Indian restaurants है, Indian food का बहुत आराम है जितना variety Indian food आपको यहां मिलेगा, उतना कहीं ही मिलेगा Singapore में, यह आपको तब हहसास होगा, जब आप शाम को ठके हारे आओगे घुमफिट के, और आपको बढ़िया खाना खाने का अमन करेगा, तो इससे बढ़िया location कहीं ही Indian food के लिए इसा reason, यह जितने भी hotels है, यह सब 100 Singapore dollars से 200 Singapore dollars के भीतर ही है, मतलब 5000 से 10,000 रुपे के भीतर ही इनका rate है, तो बहुत महंगा भी नहीं है और value for money है आखरी reason यह hotels चूज करने का, public transport जैसे MRT, bus stops, इन hotels के पास ही है, walking distance में है और 7-11 stores, जहाँ आपको खाने पीने के और जो भी समान चाहिए, निकनाक सब मिल जाएंगे, वो सब भी walking distance में है तो बहुत सुविदा है यह सब hotels में रुपने के लिए अच्छा आप यह hotels आप book कैसे करेंगे, generally best deals आपको online ही मिलता है मैं एतना travel क्या हो, और मेरा experience से best deals online ही आपको हमेशा मिलेगा बहुत कम बार agents online deal को beat कर पाता है तो कौन से sites से आप book करोगे, booking.com, agora, make my trip, yatra, go ebibo और hotel का direct site थोड़ी से मेहनत करनी पड़ती है, पर यह पात site को refer करके, जहांसे आपको best deal मिले, वो आप ले लो, तो इसी वे से आप booking करिएगा पहला है, पार्क, रोयल, और किचन रोड, यहां काफी इंडिन्स रुपते है, इसलिए हम बफे में भी Indian variety है दूसरा यह लिटल इंडिया एरिया में है, इसलिए यहां top Indian restaurants, जैसे केलाश, परवत और संगीता, एकदम बगल में है, walking distance में है दूसरा मुस्तिफा माकेट, वो भी काफी walking distance में है, तो बहुत सही इलाका है, और hotel है रुखने लाएके दूसरा है आईबिस बिंकुलन, जो बिंकुलन स्ट्रीट में है, इस hotel का आराम है, कि bus stop नीचे ही, सामने मिकडॉनल्स, बगल में 7-11 और पीछे food court, और MRT 10 मिट का walking distance में है और इस hotel के कौर खास बात है, कि आपको cycles मिलते हैं चलाने के लिए, कोई charges नहीं है, आप चाहो तो पूरा दिन cycle चलाओ, जैसे आप सुबह सुबह अपना cycle में या कहीं अगल बगल जाना हो, cycle लेकि आप अपना समान ले आए, या घूम ले, यह बहुत बढ़ा आराम है फिर है Holiday Inn Express जो क्लाको एरिया में है, बहुत ही बढ़ी अरलाका है, यह सिंगापो का यहीं river flow करता है, और iconic statue line जिसका मुझ से पानी निकलता है, यह भी यहीं है, इस hotel का rooftop swimming pool है, जो बहुत ही बढ़ीया है, मील्स में आपका Indian options भी है, बगल में Central Mall है, China Town जो बहुत ही बढ़ी है, बहुत ही बढ़ा सुमी पूल है, cascading waterfall है, MRT भी बगल में है, तो यह भी बहुत बढ़ीया hotel है, रुखने लाइक, फिर Boss Hotel जहां काफी इंडियन्स रुखते हैं, इसलिए अगेन यहाँ बभी में Indian meals का options काफी है, तो यहाँ बढ़ीया है, यहाँ बढ़ीया है, यहाँ अब रुख सकते हो, तो यह जितने भी hotels है, यह सब आप देखे, यह तीनों लास में मैंने जो hotel का नाम बताए, यह सब लिटल इंडिया में है, तो इनका location बहुत ही बढ़ीया है, especially for Indians who want to have Indian food, तो सही है जगा, यह तीनों hotels रुखने के लिए, reasonable भी है यह तीनों hotels, compared to other hotels जो म अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करेगा, इससे मुझे प्रोशाहन मिलता है और वीडियोज बनाने के लिए, thank you